अभी के इस सेशन में आप सबका स्वागत है। अभी हम लोग INDIRA AAWAS YOJNA के बारे में पढ़ने वाले हैं। INDIRA AAWAS YOJNA का शॉर्ट फॉर्म है IAY। अब यहाँ पे क्या पढ़ेंगे देख लेते हैं भाई, ठीक है। प्रस्तावना यहाँ पे क्या लिखा है, ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाले आवासहीन परिवारों को आवास निर्माण हेतु शत प्रतिशत आर्थिक सहायता उपलब्ध कराने के लिए INDIRA AAWAS YOJNA वर्ष उन्नीस सौ पचासी डैश छियासी से प्रारंभ की गई थी। एक दो लाइन और पढ़ता हूं फिर बताता हूं मैं। वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी तक यह योजना ग्रामीण भूमिहीन रोजगार आश्वासन की उपयोजना तथा वर्ष उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ छियानवे तक जवाहर रोजगार योजना की उपयोजना थी। वर्ष उन्नीस सौ छियानवे से यह स्वतंत्र योजना के रूप में क्रियान्वित की जा रही थी। अब ध्यान से सुनिए, INDIRA AAWAS YOJNA एक ऐसी आवास योजना थी जिसके अंतर्गत ऐसे लोग जो ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करते हैं तथा जो गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन कर रहे हैं, मतलब जो बिलो पावर्टी लाइन सरवाइव कर रहे हैं, ऐसे परिवारों को जिनके पास रहने का घर नहीं है, उनको निशुल्क घर प्रदान करने के लिए उन्नीस सौ पचासी छियासी में राजीव गांधी की सरकार के समय INDIRA AAWAS YOJNA स्टार्ट हुई थी, जिसको शॉर्टकट में बोल दिया जाता IAY। क्या होता है फिर, वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी तक यह योजना ग्रामीण भूमिहीन रोजगार आश्वासन की उपयोजना, इसको इंग्लिश में बोलते हैं rural landless employment guarantee scheme, इस योजना के अंतर्गत यह चल थी। यहां पे यह बोला जा रहा है कि यह योजना उन्नीस सौ पचासी छियासी में आई। फिर उसको क्या है, इसको ना एक और योजना थी, कौन सी योजना थी, ग्रामीण भूमिहीन रोजगार आश्वासन योजना, उसके अंदर चल रही थी। IAY जो है RLEGP बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में, RLEGP। तो ये जो IAY है ये RLEGP के अंदर चल रही थी। कब से कब तक, उन्नीस सौ अट्ठासी से उन्नीस सौ नवासी तक चली। फिर बात किया जा रहा है कि उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ छियानवे तक ये JRY Jawahar रोजगार योजना के अंतर्गत चली, मतलब किसी दूसरे योजना के अंदर चल रही थी, वो जवाहर रोजगार योजना है। फिर बाद में बोला गया कि उन्नीस सौ छियानवे, वर्ष उन्नीस सौ छियानवे से यह स्वतंत्र योजना के रूप में क्रियान्वित किया जा रहा है। उसके बाद क्या होता है, एक जनवरी, ये डेट क्या है, एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे से INDIRA AAWAS YOJNA जो है अपने एक्चुअल नाम INDIRA AAWAS YOJNA के नाम से अब अलग से चल रहा है। ना वो इसके अंदर चल रहा है RLEGP के अंदर, ना वो किसके अंदर चल रहा है, जवाहर रोजगार योजना के अंदर चल रहा है। IAY का उद्देश्य, what are the aim of IAY. तो IAY का सबसे पहला उद्देश्य था, यहाँ पे लिखा गया है, INDIRA AAWAS YOJNA का प्रमुख उद्देश्य एससी एसटी समुदाय के लोगों को आवास प्रदान करना, जो बीपीएल बिलो पॉवर्टी लाइन के नीचे क्या कर रहे हैं, अपना जीवन यापन व्यतीत कर रहे हैं। तो सर आपने तो ऊपर में अलग बोला है, ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वालों के लिए करके, और यहाँ पे आप एस टी एस सी बोल रहे हो सर करके। तो ध्यान से सुनिए, INDIRA AAWAS जो योजना था उन्नीस सौ पचासी छियासी में जब आई थी, तो ये स्कीम जो था एससी, ऐसे एससी एसटी जो गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन कर रहे हैं और जिनके पास रहने को घर नहीं है, उनके लिए आई थी। ध्यान से सुनिए, INDIRA AAWAS YOJNA जो था एससी एसटी के लिए आया था पहले, और ऐसे एससी एसटी के लिए आया था जिनके पास रहने को घर नहीं है, उनके लिए बिलो पॉवर्टी लाइन के लिए ये आया था। बाद में क्या होता है, उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में ऐसे लोग जो एससी एसटी नहीं है और गरीबी रेखा के जी, नीचे जीवन यापन करते हैं, जैसे ओबीसी हो गया या सामान्य वर्ग, जैसे ब्राह्मण हो गया, कोई गरीब है वो बिलो पॉवर्टी लाइन वाला है लेकिन ब्राह्मण है, सामान्य वर्ग का है, ठीक है, तो ऐसे लोगों को भी इसमें शामिल कर दिया गया उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे से। मतलब ये उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे से ऐसे लोग जो एससी हो या एसटी हो या सामान्य वर्ग के हो या अन्य पिछड़ा वर्ग के हो, ओबीसी हो, अदर बैकवर्ड क्लास के हो, अगर वो बिलो पॉवर्टी लाइन से नीचे, बिलो पॉवर्टी लाइन वाले हैं, गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले हैं, उनके पास घर नहीं है, वो बेघर हैं, तो उनको भारत सरकार और राज्य सरकार आपस में पैसा डिस्ट्रीब्यूशन करके INDIRA AAWAS YOJNA के तहत घर प्रदान किया जा रहा है। तो इसका प्रमुख उद्देश्य आवास निर्माण करना था, ठीक है, और पूरा पैसा गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है। तो यहाँ पे समझ गए कि पहले ये स्कीम एस टी एस सी के लिए था, उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे से ये सबके लिए हो गया जो बिलो पॉवर्टी लाइन से नीचे जीवन यापन व्यतीत कर रहे हैं। एक चीज ध्यान से सुन लेना कि मेरा जो पीडीएफ नोट्स है उसमें बहुत डिटेल में जो चीज यहाँ पे पढ़ाया जा रहा है, INDIRA AAWAS YOJNA ही यहाँ पे छह स्लाइड में बना हुआ है। जो मैगजीन है उसमें एक पैरा में कंप्लीट कराया गया है, क्योंकि वो शॉर्ट टर्म के लिए आपको रिवीजन के लिए लिया गया है वो। तो इसलिए मैं बार बार बोलता हूं कि पीडीएफ की नोट्स रख लो, वो ज्यादा बेटर है, बाकी आपकी इच्छा, ठीक है। और दूसरी चीज ये है कि जो भी मेरे से जुड़ना चाहते हैं वो मेरा व्हाट्सएप नंबर लिख सकते हैं। इनको क्लास की नोटिफिकेशन, एसआई की क्लास स्टार्ट हो चुकी है, ऐसा है कि क्लास से जिसको भी जुड़ना है वो व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। ADEO की क्लास से जिसको भी जुड़नी है डायरेक्ट उसको क्लास का लिंक मिलेगा इस दिए गए नंबर पे। ये मेरा परमानेंट नंबर है, इस पे आप कभी भी कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, नोट्स के लिए, क्लासेस के लिए, सब चीज के लिए या किसी भी डाउट के लिए। अब यहाँ पे बात करते हैं योजना के प्रमुख बिंदु इस प्रकार हैं। यह केंद्र प्रवर्तित योजना है, इसमें आवासों के निर्माण हेतु भारत सरकार 75% और राज्य सरकार 25% उपलब्ध कराती है। यहाँ पे यह बोला जा रहा है कि अगर सपोज इंदिरा गांधी में सौ रुपए दिया जा रहा था, उस सौ रुपए का पचहत्तर रुपए भारत सरकार देगी, पच्चीस रुपए कौन देगा, राज्य सरकार देगी। ये सामान्य राज्यों के लिए है या मैदानी इलाकों के राज्यों के लिए ये डिस्ट्रीब्यूशन है। लेकिन ऐसे राज्य जो पहाड़ी इलाकों वाले हैं या ऐसे राज्य जो भारत के उत्तर पूर्वी जैसे सेवन सिस्टर, नागालैंड, मणिपुर, मेघालय, असम, त्रिपुरा, ऐसे राज्य हो गए, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, ऐसे राज्य हो गए, वहीं ये रेशो है नब्बे प्रतिशत अनुपात दस प्रतिशत। मतलब केंद्र सरकार नब्बे परसेंट पैसा देगा ऐसे स्टेट में और दस परसेंट कहां पे कौन पैसा देगा, राज्य सरकार। बाकी साधारण राज्यों या मैदानी राज्यों में यह अनुपात पचहत्तर अनुपात पच्चीस है। ठीक है, यहां तक समझ आया आप लोगों को। अगला लाइन ये बोला जा रहा है कि योजना में जिले और राशि का निर्धारण भारत सरकार द्वारा किया जाता है। चलो ठीक है। योजना में उपलब्ध संसाधनों का 60 percent S C S T, S C S T जाति है ये, एस सी एस टी जाति के लिए तथा 40 परसेंट सामान्य वर्ग के लोगों के आवास पर व्यय करने का प्रावधान है। तो यहां से यहां ध्यान से सुनिए, सपोज भारत सरकार ने एक हजार करोड़ INDIRA AAWAS YOJNA में आवंटित किया पैसा, INDIRA AAWAS YOJNA में पूरे भारत में एक हजार करोड़ दिया जा रहा है, तो उस एक हजार करोड़ का साठ परसेंट मतलब छह सौ करोड़ और उस एक हजार करोड़ का चालीस परसेंट मतलब चार सौ करोड़, यह जो छह सौ करोड़ रहेगा INDIRA AAWAS YOJNA के लिए, जो एक हजार करोड़ घर बनाने के लिए दिया जाएगा, उसमें से साठ प्रतिशत पैसा एस टी एस सी के घर बनाने में काम आएगा और चालीस परसेंट जो पैसा मतलब चार सौ करोड़ से किसका घर बनेगा, सामान्य कैटेगरी का घर बनेगा। छह सौ करोड़ मतलब साठ परसेंट चिकित्सा बिलो पावर्टी लाइन वाले एस टी एस सी का, और चार सौ करोड़ से किसका बनेगा, बीपीएल वालों का जो सामान्य वर्ग के हैं उनका। अब अगला लाइन ये बोल रहा है कि जितना भी योजना अंतर्गत प्राप्त होने वाले आवंटन का 80 प्रतिशत भाग नवीन आवासों के निर्माण पर तथा 20 प्रतिशत भाग आवासों के उन्नयन पर किए जाने का प्रावधान किया गया। अब ये क्या बोल रहा है भाई, यहाँ पे ये बोल रहा है कि फिर से बोल रहा हूं, सपोज एक हजार करोड़ INDIRA AAWAS YOJNA में, INDIRA AAWAS YOJNA में भारत सरकार ने दिया पैसा, तो यहाँ पे बोल रहा है इसका अस्सी प्रतिशत, अस्सी प्रतिशत किस कितना होगा, आठ सौ करोड़, और इसका बीस प्रतिशत मतलब क्या होगा, दो सौ करोड़।
तो यहाँ पे बोल रहा है कि जितना भी INDIRA AAWAS YOJNA के लिए पैसा दिया जाता है उसका 80 परसेंट से नया मकान बनता है और उसके 20 परसेंट यानी 200 करोड़ से जो पुराने मकान रहेंगे उनको रिपेयरिंग कराया जाएगा, रिनोवेशन होगा, उन्नयन होगा, उसके टूट फूट को का सुधार किया जाएगा। सिंपल शब्दों में यह बोल रहा है कि जितना भी भारत सरकार पैसा देती है, भारत सरकार और राज्य सरकार पैसा देती है, उसके 80 प्रतिशत पैसे से नए मकान बनाए जाएंगे और 20 प्रतिशत पैसों से पुराने जो मकान है उसका रिपेयरिंग कराया जाएगा। यहाँ पे बोला गया है INDIRA AAWAS YOJNA में अल्पसंख्यकों को 15 परसेंट तक लाभ पहुंचाने का निर्धारण किया गया। इसका मतलब सिंपल सी बात है, 15 परसेंट जो आरक्षण है INDIRA AAWAS YOJNA में वो माइनॉरिटीज को या अल्पसंख्यक, अल्पसंख्यक में कौन आते हैं? मुसलमान, जैन, पंजाबी, पारसी, बौद्ध, इनको 15 परसेंट आरक्षण दिया जाएगा। INDIRA AAWAS YOJNA के अंतर्गत तीन प्रतिशत जो है निशक्त जन को लाभ दिया जाएगा। चलो ठीक है। इसके अलावा INDIRA AAWAS YOJNA में शारीरिक व मानसिक विकलांगों को, विकलांग नहीं है या दिव्यांग आएगा, शारीरिक व मानसिक दिव्यांगों को मकान उपलब्ध कराए जाएंगे। ऐसे लोग जो मंद बुद्धि है या ऐसे लोग जो जो फिजिकली हैंडीकैप्ड है और मेंटली हैंडीकैप्ड है उनको भी मकान दिया जाएगा। जितना भी मकान दिया जाएगा उसका 60 परसेंट जो आरक्षण है वो एस सी एस टी के लिए है, एस सी और एस टी के लिए है। 15 परसेंट माइनॉरिटी माइनॉरिटीज के लिए, तीन परसेंट निशक्त जन के लिए, 60 परसेंट जो है वो किसके लिए? एस सी एस टी के लिए है भैया। आगे चलते हैं जी। अब आगे में ये बोला गया है कि INDIRA AAWAS YOJNA में प्राकृतिक प्रकोप से निपटने के लिए पांच परसेंट राशि सुरक्षित रखी जाती है। अब इसका मतलब क्या है? सपोज भारत सरकार जो है एक परिवार को सपोज एक लाख रुपए दे रहा है, मान के चलते हैं एक लाख रुपए देता है एक परिवार को INDIRA AAWAS YOJNA में घर बनाने के लिए, तो इस एक लाख का पांच प्रतिशत कितना होगा? पांच हजार। तो ये जो पांच हजार जो है, मतलब एक लाख रुपए उस परिवार को नहीं दिया जाएगा, उस परिवार को कितना दिया जाएगा? पंचानवे हजार दिया जाएगा। कितना दिया जाएगा उसको? पंचानवे हजार दिएगा, पंचानवे हजार दिया जाएगा। और वो जो पांच हजार रहेगा, पांच परसेंट जो रहेगा भारत सरकार अपने पास रखेगा। क्यों रखेगा? अगर अचानक से कभी बाढ़ आ गया, बिजली गिर गई जिसको गाज गिरना बोलते हैं, भूकंप आ गया, या कोई भी ऐसी प्राकृतिक आपदा, नेचुरल डिजास्टर आ गई, ऐसे सिचुएशन में भारत सरकार जो है पांच प्रतिशत अपने पास रखे रहता है, पांच हजार, वो इन फ्यूचर इस परिवार को देगा। मतलब पंचानवे हजार में वो जो पांच हजार रखा रहता है वो उनको दिया जाएगा ताकि वो रिपेयरिंग विपेयरिंग करा सके अपना। INDIRA AAWAS YOJNA भारत सरकार द्वारा उन्नीस सौ पचासी छियासी से चलाई जा रही, पढ़ा दिया मैंने। INDIRA AAWAS YOJNA की जानकारी GRAMIN VIKAS मंत्रालय द्वारा दी जाती है। एक चीज याद रखना, INDIRA AAWAS YOJNA का जो नोडल एजेंसी है वो डीआरडीए है। कौन है? डीआरडीए है।
डिस्ट्रिक्ट रूरल डेवलपमेंट अथॉरिटी, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट रूरल जिला GRAMIN VIKAS प्राधिकरण, जिला GRAMIN VIKAS प्राधिकरण INDIRA AAWAS YOJNA का क्या है, नोडल एजेंसी जो काम कराता है। अब यहाँ पे बोला गया है INDIRA AAWAS YOJNA में आवास निर्माण के साथ साथ स्वच्छ शौचालय और धुआं रहित चूल्हा बनाया जाएगा। आगे पढ़ते हैं और जिसमें न्यूनतम 20 मीटर वर्ग स्क्वायर वर्ग मीटर में आवास, रसोई, शौचालय तथा धुआं रहित रसोई हो, होना अति आवश्यक है। आवास निर्माण है तो फिर से रिपीट हो गया यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे तीन लाइन का मतलब ये है INDIRA AAWAS YOJNA में आपको घर बनाने के लिए कितना जमीन दिया जाएगा, 20 स्क्वायर मीटर या 20 वर्ग मीटर का जमीन आपको दिया जाएगा, उससे ज्यादा नहीं दिया जाएगा। दूसरी बात, जितना भी जमीन दिया जाएगा तो आप आप उसमें घर बनाओगे तो उस उसमें जो घर बनाओगे उसमें शौचालय रहना जरूरी जरूरी है। ऐसा किचन बनेगा जो धुआं रहित है, जहां पे लकड़ी वकड़ी का यूज नहीं करना है, ठीक है, ये चीज बोला गया। तो मकान 20 स्क्वायर मीटर में होगा, शौचालय बनाना है, धुआं रहित चूल्हा या किचन होना चाहिए, स्मोक फ्री किचन होना चाहिए। INDIRA AAWAS YOJNA में भारत सरकार और राज्य सरकार पचहत्तर और पच्चीस प्रतिशत राशि उपलब्ध कराती है, बताया मैंने। अगर वो पूर्वोत्तर राज्य हो गए या पहाड़ी राज्य हो गए तो यही जो रेशो है नब्बे रेशो क्या हो जाएगा ये दस। INDIRA AAWAS YOJNA की धनराशि केंद्र शासन और राज्य शासन दोनों मिलाकर करती है, ये लिया गया, दोनों को मिला के देते हैं। अब यहाँ पे बोला गया INDIRA AAWAS YOJNA में हितग्राही मतलब जिनको भी पैसा मिलता है वो राशि का भुगतान, वो राशि कहां से ले सकते हैं? INDIRA AAWAS YOJNA में जो भी राशि जिनको भी प्रदान किया जाएगा वो अपनी राशि डाकघर या बैंक में अपने अकाउंट से निकाल सकते हैं। यह शासन की एक ऐसी योजना है जिसमें पुरुष के साथ साथ पत्नी का नाम संयुक्त रूप से शामिल किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे बोला गया भाई कि INDIRA AAWAS YOJNA में पति पत्नी जो घर का नाम रहेगा वो पति पत्नी दोनों के नाम पे रहेगा, ऐसा बोला गया है, लेकिन ज्यादातर मालिकाना हक पत्नी को रहता है। INDIRA AAWAS YOJNA में लाभार्थियों की सूची ग्राम सभा बनाती है, अभी बात करते हैं इसके बारे में। और क्या बोला है यहाँ पे अगला, योजना में हितग्राहियों का चयन ग्राम सभा द्वारा करती है, द्वारा किया जाता है। तो ध्यान से सुनिए, इस आ, हर गांव में ग्राम सभा होती है, ठीक है। तो हर गांव का जो ग्राम सभा रहेगा अपने गांव में ऐसे लोगों का चयन करेगा जो या तो एस सी एस टी हैं या सामान्य वर्ग के हैं, और इनके साथ साथ वो बिलो पावर्टी लाइन वाले हैं, गरीबी रेखा के नीचे, मतलब ऐसे एस सी एस टी सामान्य वर्ग और अन्य पिछड़ा वर्ग के परिवार जो गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन गांव में काट रहे हैं, ऐसे परिवारों का चयन ग्राम सभा करेगी कि इनको INDIRA AAWAS YOJNA के तहत क्या देना है, मकान देना है, और इसका अनुमोदन ग्राम सभा ग्राम पंचायत को करती है, ठीक है। और हितग्राही द्वारा लिखित में जब सादा कागज में आवेदन दिया जाता है किसको, ग्राम पंचायत को, तो वो योजना का हितग्राही बन जाता है। चयन हेतु प्राथमिकता निम्नानुसार किन किन लोगों को मिलेगा भाई मकान। पहला क्या है, मुक्त बंधुआ मजदूर होना चाहिए। दूसरा, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के परिवार। तीसरा, ऐसे एससी एसटी परिवार जिन पे अत्याचार किया गया था या अत्याचार से जो पीड़ित हैं। चौथा, ऐसे एससी एसटी परिवार जिनके जो मुखिया है वो तो वो या तो विधवा महिला है या ऐसी महिला जिसका विवाह नहीं हुआ है। अगला, ऐसा एसटी एससी परिवार जो बाढ़ से, आगजनी से, भूकंप से, चक्रवात से या इसी प्रकार के प्राकृतिक आपदाओं से पीड़ित है, या ऐसे एसटी फैमिली जो फ्लड, फायर, अर्थक्वेक, साइक्लोन ऐसे डिफरेंट टाइप के नेचुरल डिजास्टर से जो क्या है एक्सप्लॉइट हो चुके हैं, पीड़ित है, वो ऐसे एससी एसटी परिवार या ऐसे नॉन एससी एसटी परिवार, गैर अनुसूचित जाति जनजाति परिवार जो गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन कर रहे हैं, जो विकलांग हैं, जिनके हस्बैंड अर्धसैनिक बल, बल में थे, शहीद हो गए हैं, ऐसे लोगों को एक्स सर्विसमैन हैं, ठीक है, ऐसे लोग जिनको उनके जगह से हटाया गया है और वो गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन कर रहे हैं, उन सबको मकान मिलेगा। यहाँ पे वही चीज लिखा है, ठीक है। अब यहाँ पे बात करते हैं योजना में आवासों के निर्माण हेतु कोई डिजाइन नहीं है। तो यहाँ पे याद रखना, जैसे कॉलोनी होता है, कॉलोनी देखो, कॉलोनी में हर घर जो रहता है एक टाइप के डिजाइन का बना रहता है, तो यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ जैसे सपोज मेरे को अमित कुमार साहू जी को, जो गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाला एक इंसान है, इसको INDIRA AAWAS YOJNA के तहत मकान दिया गया। तो अमित कुमार साहू जी है, उस मकान का डिजाइन कैसे बनाना है, कैसे रहना चाहिए, वो डिसाइड करने के लिए फ्री है। तो INDIRA AAWAS YOJNA में मकानों का डिजाइन एक टाइप का नहीं रहता, वो डिफरेंट डिफरेंट रह सकता है, वो मकान मालिक या हितग्राही के ऊपर रहता है। लेकिन इसका जो साइज है 20 वर्ग मीटर होगा, उससे कम नहीं होगा ना उससे ज्यादा नहीं होगा। योजना में आवासों का निर्माण स्वयं हितग्राही द्वारा किया जाएगा। यहाँ पे बोला गया भाई घर का जो निर्माण है वो हितग्राही अपने से करवाएंगे और ठेका वेका वाला काम नहीं होने वाला। और राशि उसको कहां से मिलेगी, और राशि ग्राम पंचायत के माध्यम से उपलब्ध कराई जाएगी। योजना के अंतर्गत आवास के निर्माण के साथ शौचालय का निर्माण करना अनिवार्य है। ग्राम पंचायत 3 किश्तों में हितग्राहियों को आवास निर्माण हेतु राशि उपलब्ध कराएगी, और ये शायद 40 अनुपात ऐसे ऐसे है।
मतलब जैसे ग्राम पंचायत, जैसे भारत सरकार एक लाख रुपए दे रही है तो एक लाख को ग्राम पंचायत जो तीन किस्तों में हितग्राही को देगा, बेनिफिट जो लेगा उसको तीन किस्तों में देगा। पहले चालीस हजार देगा, फिर दूसरे बार चालीस हजार देगा, फिर तीसरे बार बीस हजार देगा, हो गया एक लाख, वैसा टाइप का है। इंदिरा गांधी आवास योजना में निम्नलिखित शर्त है। क्या क्या शर्त है भाई, पढ़ लेते हैं। पहला, इंदिरा गांधी आवास योजना में बने मकान का मालिकाना हक केवल महिला को ही प्रदान किया जाता है, तो महिला के नाम पे रजिस्टर्ड रहता है वो मकान, ठीक है। दूसरा, इंदिरा गांधी आवास योजना के तहत बने मकान में ठेकेदारी से बना मकान नहीं बना पाएंगे। अगर ऐसा किया जाएगा तो भारत सरकार यह फंड वापस ले लेगी। यहाँ पे बोला गया कि ठेकेदारी प्रथा से आप मकान नहीं बना सकते। क्यों? यहाँ पे बोला गया है योजना में आवासों का निर्माण स्वयं हितग्राही द्वारा किया जाता है, तो ठेकेदारी प्रथा यहाँ पे नहीं चलने वाली। तीसरा, इंदिरा गांधी आवास योजना के तहत बने मकानों में IAY लिखा होना अनिवार्य है। इसका मतलब क्या है, जैसे अमित कुमार साहू जो मैं हूं, ठीक है, जैसे अमित कुमार साहू जी ने INDIRA AAWAS YOJNA में घर बनाया, तो अमित कुमार साहू जी को जब उसका घर बन जाएगा तो घर के दरवाजे के बगल में सामने, घर के जस्ट सामने, ऐसे जगह जहां पे दिखे वहां पे लिखा होना चाहिए INDIRA AAWAS YOJNA से हितग्राही से लाभान्वित हितग्राही परिवार, ऐसे करके। INDIRA AAWAS YOJNA आवेदन की प्रक्रिया सादे कागज पर आवास हेतु आर्थिक सहायता प्राप्त करने के लिए आवेदन ग्राम पंचायत को देना पड़ता है। ये मैं बता दिया हूं कि चयन कौन करता है भाई, चयन करेगा ग्राम सभा कि किसको मकान देना है, कौन बीपीएल से नीचे जीवन यापन कर रहे हैं। पहले वो लोग चयन करते हैं, फिर वो लोग ग्राम पंचायत को बताते हैं कि भैया ये जो बंदा है, ये जो परिवार है, ये लायक है INDIRA AAWAS YOJNA में लाभान्वित होने के लिए। फिर वो जो परिवार रहेगा, उस परिवार का जो मुखिया रहेगा वो रिटर्न में सादे कागज पेपर में ग्राम पंचायत को क्या भेजेगा, ग्राम पंचायत को एक लेटर भेजेगा, लिखित आवेदन भेजेगा कि मेरे को INDIRA AAWAS YOJNA के तहत बेनिफिट प्रोवाइड करिए करके, ठीक है। अगला यहाँ पे बोला गया दूसरा चयन प्रक्रिया ग्राम पंचायत ग्राम सभा द्वारा अनुमोदित बीपीएल सूची के द्वारा ही ग्राम पंचायत चयन करती है कि किस परिवार को INDIRA AAWAS YOJNA का लाभ दिया जाए। देखो क्या है, पहले 2002 की बात है, 2002 में पहले एक बीपीएल सूची आती थी, अब वो हट गया है, बीपीएल सूची आती थी, अभी भी वो बीपीएल सूची, लेकिन उस बीपीएल सूची का यूज नहीं करते। अब हम लोग किसका यूज करते हैं, 2011 के जनसंख्या का सामाजिक आर्थिक सोशल इकोनॉमिक सेंसस यूज करते हैं अब। तो पहले 2002 में बीपीएल सूची यूज करते थे, कौन लोग करते थे, ग्राम सभा। उसके बेस पे चयन होता था कि बीपीएल में किसका किसका नाम लिखा है, ग्राम सभा देखती थी, फिर ग्राम पंचायत को बताती थी।
अब यहाँ पे क्या बोला गया भाई, I am Y लिखा है, ये आई ए वाई है। आई ए वाई के अंतर्गत उन्नीस सौ पचासी छियासी में यह राशि पच्चीस हजार मैदानी इलाकों में तथा एक अप्रैल 2004 को यह राशि पैंतालीस हजार तथा एक अप्रैल 2013 से यह राशि सत्तर हजार दिया जा रहा है या कर दिया गया है। ध्यान से सुनिए, INDIRA AAWAS YOJNA उन्नीस सौ पचासी छियासी में चालू हुई थी, लेकिन स्वतंत्र रूप से कब चालू हुई है? एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को चालू हुई थी। इससे पहले ये उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी में किसके अंदर चल रही थी? R L E G P, rural landless employment guarantee programme. उसके बाद 1989 से 1996 तक इसके अंदर चल रही थी ये जे आर वाई, जवाहर रोजगार योजना के अंदर। फिर 1 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे से स्वतंत्र होती है। तो यहाँ पे ध्यान से सुनिए, I am Y उन्नीस सौ पचासी छियासी में जब स्टार्ट हुई थी तो मैदानी इलाके, अब जब मैदानी इलाके कैसे हो गए, जैसे छत्तीसगढ़ के मान के चलते हैं, छत्तीसगढ़ में दुर्ग हो गया, रायपुर हो गया, भिलाई हो गया, बिलासपुर हो गया, ये मैदानी मैदानी इलाके कहलाते हैं। तो ऐसे मैदानी इलाकों में पहले पच्चीस हजार रुपए दिया जाता था घर बनाने के लिए। बाद में ये राशि एक अप्रैल 2004 को ये राशि बढ़ा के पैंतालीस हजार कर दी गई। फिर एक अप्रैल 2013 को यह राशि बढ़ा के कितनी कर दी गई? एक अप्रैल 2013 को यह जो राशि है ये बढ़ा के कर दी गई है सत्तर हजार कर दी गई है। अब उसके बाद नीचे जो दिया है उसमें बोला गया है, दूसरा क्या बोला गया भाई, उसमें दूसरे में बोला गया है, दूसरे के अंतर्गत उन्नीस सौ पचासी छियासी में यह राशि सत्ताईस हजार पांच सौ पहाड़ी इलाकों में, पहाड़ी इलाकों में तथा एक अप्रैल 2004 को यह अड़तालीस हजार पांच सौ तथा एक अप्रैल 2013 से यह पचहत्तर हजार कर दी गई। जैसे बस्तर हो गया, बीजापुर हो गया, दंतेवाड़ा हो गया, सरगुजा हो गया, जशपुर हो गया, ऐसे इलाकों में अगर कोई मकान बनाता है, जैसे जम्मू कश्मीर हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, असम हो गया, ऐसे इलाकों में कोई अगर मकान बनाता था या बनाता है तो उनको पहले पच्चीस सत्ताईस हजार पांच सौ मिलता था, फिर वो बढ़ के अड़तालीस हजार पांच सौ हो गया, फिर उसको बढ़ा के पचहत्तर हजार कर दिया गया है। ठीक है, तो फाइनली INDIRA AAWAS YOJNA आपका खत्म होता है। अब ध्यान से सुनो एक चीज, एक अप्रैल 2016 को, एक अप्रैल 2016 को ये जो स्कीम है ये प्रधानमंत्री आवास योजना में शामिल कर दिया गया। अब INDIRA AAWAS YOJNA नहीं चल रहा है, INDIRA AAWAS YOJNA का नाम चेंज हो गया है, वो प्रधानमंत्री आवास योजना के नाम से चल रहा है। और इसमें मिलने वाले जो पैसे उनकी भी राशि एक लाख बीस हजार हो चुकी है मैदानी इलाकों में, और पहाड़ी इलाकों में एक लाख तीस हजार हो चुकी है। तो अगला जो लेक्चर है वो प्रधानमंत्री आवास योजना के बारे में ही है। फिर से बोल रहा हूं कि जो नंबर आपको शो किया गया था उस पे आप व्हाट्सअप करके मेरे पूरे क्लास से जुड़ सकते हैं। ऐसा ही कि ऑफलाइन क्लास स्टार्ट हो गई है, सिर्फ एक बैच है, बारह लोगों की बैच है, ठीक है, बारह लोगों की बैच है, जिनको भी ज्वाइन करना रहेगा कर सकते हैं। ओके ठीक है, इसी के साथ हम विदा लेते हैं, बाय बाय।